अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो रेट बटन दबाके चैनल सस्क्राइब कर लिजे वैल आइकन दबाके नोडिविशन आपको हर दिन मिल सके और हर दिन कुछ ने कुछ आप नया सीख सके हैं कि हारी स्टुडेंड का ओअच्राइस अलग अपको किसि से कंप अलग होता है अपको अग 컬े कार से आप सी आप कौुट अपको हैं प। फंडाई की से अच्थमार है क्या लेकि एक त्र activ निली के साँगे कर शार जाब हानके त्रफिक में यहां परता बार नंपकर रूग से का कम यूग होगा ठीक है अपने राइट वाले वार्वियम को सेट कर लीजिए अपनी डारिक्षिन के इसाथ के दिख रहे हैं चलो अभी हैंड्रेक अनलॉक करो कि अब ने बहुत थाकत लगाई गेर हैं यह देखो कितना मक्षंद ऐसा गेर लगाई दस गुना ताकत ज्यादा लगाई थी आपने ऐसे तु ट्रक और बस में गेर लगाते हैं यह इस सारे से इधर देख लो एक फिंगर ते यह देखो एक बच्चा दो साल का हुगा हुगी इधर रिखो पर आपने कैसे लगाया इस से गेर बॉक्स ही खराब हो जाए गराडिया कट जाए रबडे कट जाए लगाओगे फर्स्ट लगे का थर्ड लगाओगे थर्ड लगे का फर्स्ट अभी हैंड्रेक अनलॉक को रूँ चलो अब आपने देखो पूरा क्लच खड़ी गाड़ी पर रिलीज कर दिया 20 से 30 परसंट क्लच रिलीज करने पर ही गाड़ी मूब करने लगती फस्ट गेर में 20 से 30 परसंट क्लच रिलीज करने से गाड़ी गेर में एक्टिव हो जाती 20 से 30 परसंट जैसे आप रिलीस करते हो थोड़ा सा 1 सेकंड 2 सेकंड वेट करते हो गाड़ी मूब करने लगती गाड़ी जब 2 से 3 मीटर बढ़ जा है बचा हुआ 70 परसंट क्लेचे रिलीस करते हो सिंपल है अभी सिगनल बंद कर दीजी आप क्योंकि सीधा सीधा सिंगनल बंद नहीं होता है अभी स्पीट मेंटेन करिए आपके पिछे बस है और गाड़ी अपनी लेफ्ट वाली लाइन में रखी ताकि आने जाने वाले लोग आपसे डिश्टब ना हो ने तो लोग आपको हॉन देखके परिशान करेंगे अभी स्पीट मेंटेन करिए और श्टेरिंग आपने बहुत पास पकड़ रखी जो उसका डायरा है उस दायरे को पकड़िए अभी क्लस दबा के सेकंड गेर करिए संजीव जी आपका राइट वाला पैर ब्रिक प्याया नहीं आया चलो अभी क्लस को फ्री करो अपना लेफ्ट आ जाओ जितना लेफ्ट रखोगे उतना सेफ रहोगे जितना लेफ्ट रखोगे उतना सेफ रहोगे जितना बीच में चलोगे उतना जादा लोग डिश्टब करेंगे विगनर्स को यही नहीं पता होता कि हमें अपनी कार को चलाना कहा है हमारी साइड है कौन सी सबसे पहले चीज़ तो हमें अपनी साइड को समझना है कि हमारी साइड लेप टे राइट बीच में कहां चले हम और थोड़ा सा स्पीड मेंटेन करिए बहुत जादा स्लो चलाना भी एक्सिडेंट के कारण है हर वेक्ति आपको लेफ्ट राइट से ओवर्टेक करेगा उसको जगे नहीं मिलेगी इतना चौड़ा रोड है नहीं कि फोर लाइन फिप लाइन का है यह अभी आगे से लेफ्ट जाना है सिगनल दे दीजी अभी सही और गाड़ी अप लबे की पूरी तरीके से इंजन आपका फ्री होगे गाड़ी आपकी रुक जाएगी फिर जब रुक जाएगी फिर आफ सेकंड गेर में क्लच छोड़ों के गाड़ी के इंजन बंद हो जाएगा 90 परसन यहीं होता है स्लो करने के लिए हाप क्लच दबाना होता है फुल क्लच नहीं दबाना होता है अब राइट जाना है फुल क्लच दोई कंडिशन में दबाना होता या गेर बदलते वक्त या गाड़ी को पूरी खड़ी करते वक्त तो रोकना है मतलब प्रॉपर अगर गाड़ी को में स्ट जाने दोसको, अब निकाल लो आप बढ़ा के, बढ़ा के निकाल लो, बढ़ाओ बढ़ाओ, क्योंकि बढ़ी गाड़ी है, और थोड़ा स्पीड मेंटेन करके चलिए, थोड़ा स्पीड बढ़ा के चलिए, और अपना राइट वाली ही साइड पकड़ के रखिए, ताकि आप चल सकते हैं, सेकंड गेर में, आगे आपको आरा, चौरहा, यहां पर हमें अलट हो जाना, गाड़ी थोड़ी सी लेफ्ट लिया आना है, ताकि ये राइट जाने वाले लोग हैं, लेफ्ट का सिग्नल दो, और गाड़ी धीरे से लेफ्ट दबा लो हलका सा, चलो धीरी धीरे, भाई दबाओगे भी तो गाड़ी, हाँ, धीरी धीरे, क्लस दबा के फर्स्ट गेर करो, चलते चलते, फिर आपने ताकत बहुत लगाई गेर में, फिर आपने गेर को हाड़ बगड़ लिया, वो पता नहीं क्यों आप से गेर इतना टाइट हो जा रहा है, चलो धीर फुल नहीं छोड़ना, हाफ क्लच, फुल क्लच छोड़ते इंजन बंद हो जाएगा, फुल क्लच छोड़ते इंजन बंद हो जाएगा, चलो अभी धीरे से लेफ्ट वाली लाइन में आजो सिगनल देके, चलो धीरे धीरे बढ़ाओ, सुबे का टाइम है, ऑफिस का, जा रहे हो, हर बेक्टी आपको ओवर्टेक कर रहा है, क्योंकि आप अपनी लाइन में नहीं हो, या तो पूरी गाड़ी लेफ्ट रखो, या तो पूरी गाड़ी राइट, राइट रख नहीं सकते हो, क्योंकि राइट में लोग ओवर्टेक करते हैं, तो राइट वाली ल पर दिनों में इसको नहीं सही कर पाए तो फिर आप क्या सही कर पाओगे वही आदत बन जाएगी आपके और जो आदत बन गई ना उसको एक बार आदत बन जाती ना तो फिर दिक्कत होती है अब सामने आरा मुंशिपुलिया चौरहा अब यहां पर आपको अलर्ट हो जाना ह हलका संद लेट दबा लो उसको जाने दो जाने दो जाने दो जाने दो चलो खिशकाते रो चलो जहां पर संजीर की गाड़ी पूरी खड़ी हो जाए ना वहां पर चलते चलते फर्स्ट गेर हो जाना चाहिए मुझे बोलने की जरूरत ना पड़े आपको अपने आप चलान पुल क्लच रिलीस किया गाड़ी बंद हो जाएगी इंजन बुच जाएगा और हल्का सा एक्सेलेटर भी ले सकते हो आप अगर आप हाफ क्लच पे गाड़ी को उठा रहे वो भी ट्रैफिक में तो हल्का एक्सेलेटर पुछ करना पड़ेगा अभी क्लच को फुल रिलीस करो पीड बढ़ा के गेर चेंज करो फिर एक्सेलेटर दबा दिया आपने फिर एक्सेलेटर दे पैर नहीं हट आपका बढ़ाईए श्पीड बढ़ाईए कि स्पीड मेंटेन करिए और बढ़ाईए और गाड़ी अपनी लेफ्ट वाली लाइन में रफो ताकि जो ओवर टेक क करेगा तो रॉंग साइट से तो नहीं करेगा ना अपना लेफ्ट वाली लाइन में लेकिया जो हमीश्व वो टेक राइट साइट से करते हैं यह जो आपकी कमी आए वो मैं आपको बता रहा हूं ओन कैमरा ओन ट्रैफिक मैं 1% भी क्लेज ब्रिक पे पैर नहीं रख रहा और जो यह एक्सेलेटर से पैर नहीं हटना ताइम पे गेर नहीं लगना चलते रहो सेकेंड में चलते रहो सेकेंड में चलेगे हो जारा राइट लहराईएगा नहीं और ट्रैफिक में चलाओ क्योंकि मैं ट्रैफिक में चलवाने के लिए लेके आया हूं अगर साइट से निकलवाना होतो तो सर्विस लाइन से में निकलवा देता लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है देखो फिर राइट वाला पहर आपका एक्सेलेटर पही था चलो बढ़ाओ आपके माइन में नहीं गलत फहिमी बहुत बुरी तरीके से बैट गई है कि बिना एक्सेलेटर गाड़ी नहीं चलती है यह गलत फहिमी बहुत बुरी तरीके से बैट गई और यह आपके लिए हानिकारक हो जाएगी यह हानिकारक हो जाएगी जब आप अकेले चला रहे होगे, कब आप ब्रिक की जगे एक्सेलेटर दबा दोगे, इन्हीं से गलतिया होती, भाई जिस गली जाना नहीं उसका पता क्यों पूछना है, गेर बदलते वक्त राइट वाला पैर ब्रिक पे क्यों लाना होता है, क्या हमें ब्रिक लगाना है, नहीं, सिर्फ उमें एक्सेलेटर से पैर उठाने का एक बहाना चाहिए होता है, और ब्रिक पिलाने का और एक्सेलेटर ब्रिक का हैविचल होने का मतलब है, जो लोग अपने फ्रैंट्स अपने मतलब घर में सीखते हैं, उनका कभी भी ये पैर सेटी नहीं होता है, उनके स साल से चला रहे थे बुका है। फिक दबाना चारे थे गल्थी से अशलेटर डब गया। क्योंकि ब्रेन आप का वह करता है। चहलें प्रेस्ट अपे पार ह預द आप के बारे में और रंद एकस्ट टोवा अजो अशुप को फूट द defining कर लो पीछे वाले लोग थोड़ा डिश्टब हो रहे हैं क्योंकि वो सीख नहीं रहे न अब धीरे से लेफ्ट का सिगनल दे के गाड़ी लेफ्ट दबा लो बिना सिगनल के कभी लाइन चेंज नहीं करनी चाहिए सबसे पहले चीज इससे एक्सिडेंट होते हैं अभी स्पीड बढ़ा लो और गाड़ी अपनी लेफ्ट में रखना राइट में जाने की जरूरत नहीं है और चितना लेफ्ट रखो कि उतना सेफर होगे क्योंकि आप लर्नर हो आपको कोई लेफ्ट से ओटेक ना कर सके अब यहां पर आ रहा है पॉलिटेक्निक चौराहा और यहां कुछ लोग रॉंग साइट से भी आ जाते है फोड़ा सा सौर्ट कट मारने के लिए क्योंकि कंसेक्शन की वज़े से आप आपका कलेवा चौराहे से ही गाड़ी यूटन हो सकती है अब इन सब जगे न हमें बहुत ही अलेड होना पड़ता है जो चीजे मैंने आज आपको सिखाई है और बताई है इस वीडियो को जाके घर पे देखिएगा और एक बार नहीं दस बार रिपीट करके देखिएगा फिर आपको पता चलेगा कि आपका पैर ब्रिक पे आता है या एक्सिलेटर पे रहता है आप गेर लगाते वक्त क्या क्या एक्टिविटीज गड़बड करते हो चलो जाने तो हमें वेप की तरफ चलना है यह यलो लाइट जो आउन हो रही है यह बी अलट का सिगनल होता है इसका मतलब यह है कि आप गाड़ी को देख के चारो तरफ निकाल सकते हो यह रुकने की ज़रूरत नहीं है चारो तरफ देख के और गाड़ी को आप निकाल सकते हो चलो वो लोदी गाड़न की एरिये में घूम रही थी इसलिए उन नहीं रुक रही थी और उनको रॉकना भी नहीं था इसलिए जिसकी जितनी बड़ी गाड़ी उसकी उतनी ज़्यादा जिम्मेदारी अभी सीधा चलना देख कर आप आपके नहीं राइट दबाओ ऴुげ थी धिरे चलु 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 Son चलु So पर जाओ जितना ज्यादा भाई अलट रोगे उतना ज्यादा कॉंफिडेंस बिल्ड कर पाओगे उतना अच्छे प्रूबन पाओगे नहीं ध्यान दोगे तो कब कोई किसको बोनेट पे आप सही चला रहें सामने वाला घुश जाएगा बढ़ाईजी स्पीट राइट वाला हाँ तो उसमें वन टाइम तो गे writing मायडियर हुआ रीवर्स करते टाइमडें तो रीवर डालोगे तो ऊसमें भी गेर को हाड पकड़ोंगी तो उसमें भी तो गेर भांडी ऑलग होगा अब देखों ऐसे लॉगों से अालेड्स हो अीर बस बस अब एकदम से एकदम से बंदा राइट आ रहा था तो ऐसे लोगों से बचना बहुत जरूरी है अब भी वह एकदम से राइट आजाता आप हॉन नी देते आके बढ़ जाता और जिरी जिरी आ रहा था उसने देखा यह नहीं क्योंकि उसकी साइकल में कोई साइड मेर तो है नहीं 90 परसंट साइकल वाले दिक्कत करते हैं साइकल क्या बाइक वाले करते हैं क्योंकि वह अप हाँ इसी कट से हमें टन करना है ब्लैंड टन है लेट भी लोग आ जाते हैं अपने लेफ्ट वाली साइड को देखते रहना कोई लेट से आ न रहा हो ब्रिक लेलो हलका सा हाँ बस अब फोर दो ब्रिक टन करो बस हमें सीधा जाना है चलो गुड अभी पहले क्लच को संजीव जी रिलीस करना उसके बाद एक्सेलेटर पुश करना है क्या सीखने को मिला आज आपनी की नोटीस करी मैंने एक बार भी कल ज़रूर ब्रेक प्रपार न ही रखा है एक बार भी अभी तक यह प्लाणिग अपको खुसे करनी है अभी तो मैं बैठा हूँ मैं गाइड करा रहा हूँ कल को आप चलाओगे तो ये सारी चीज़े आपको करनी दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक करें जैहिन बंदे मात्रम